तो देखिए अब यह जो कोश्चन 5 है कोश्चन 5 क्या दिया है मैं कोश्चन 5 उन्होंने देखिए रखा है राइट इच आप फॉलविंग रैशनल नंबर्स विद पॉजिटिव डिनामेटर्स मतलब हमें यहां पर कुछ ऐसे डिनामेटर्स दिये है जो क्या है निगेटिव तो पहले वाला क्या है बोलो अंकीत थर्टीन अपॉन निगेटिव नाइटीन अब दिखो यह जो किसा है उसको पॉजिटिव में करना है तो मैंने आपको बूला था विदाउट वैलुचेंज हमें उसको करना होता है तो वैलुचेंज नियुक्त कुन से नंबर से मटिप बाइ माइनस वन अपॉन माइनस नाइनटीन माल्टिप्लाइट बाइ माइनस वन इस तरह से करना है तो यह क्या हो जाएगा थर्टीन बंजा थर्टीन बट प्लस माइनस विल बी माइनस तो माइनस नंबर आ जाएगा और अपॉन माइनस माइनस प्लस हो जाएगा नाइन देखो डिनामेटर बन गया बस यह हमें करना था अब देखते हैं सेकंड नमर का क्वेशन क्या है बोलो क्या क्वेश्चन सेकंड नमर का क्वेश्चन में दिया है UV1 अपन नेगेटिव 3 मतलब माइनस त्री अब देखो इसको करना है सेम प्रोसेश कर नहीं है 1 into minus 1 upon negative 3 into minus 1 वोई आएगा, क्या करोगे, minus plus minus 1 बन्जा 1 अब minus minus plus and 3 बन्जा 3 बन गया positive denominator, राइट, अब देखते हैं तीसरा वाला question क्या दिया है minus 7 upon minus 11 क्या है, minus 7 upon minus 11 हमें numerator से कुछ लेना देना नहीं है हमें उन्हें क्या बोला है, convert the rational numbers into positive denominators तो इसको हमें क्या करना है, पस इसको देखना है उपर ओले का number को देखने की ज़रूत नहीं है so minus 7 into क्या बनेगा minus 1 upon minus 11 into minus 1 अब ये भी क्या हो जाएगा, minus minus plus so 7 बन्जा 7 and 11 बन्जा 11 वो भी minus minus plus, इस तरह से ओके, next question क्या है, 4 15 upon minus 7, क्या आएगा, same है, बोलो भी क्या करना है 15 into negative 1 by negative 7 into negative 1 क्या जाएगा, 15 बन्जा, 15 and negative minus मतलब minus plus क्या हो जाएगा, minus अब यहाँ पास 7 बन्जा, 7 और minus minus plus, हो गए सारे कंवर्ट, राइट, चलिसको लिख दो, इसके बाद question 6 देखता है, चलि अब देखते है, question 6, question 6 हमें क्या दिया है, express negative 7 by 12 as a rational number with the numerators, और numerators हमें देखे रखे हो उनने कुछ, मतलब पहला बारा जो numerator है 21, अब देखो हमें जो example दिया है, कौन सा दिया है, negative 7 by 12, अब हमें उस negative 7 by 12 का क्या करना है, मतलब जो numerator है, अब numerator क्या है 7 by 12 में, negative 7 is the numerator, अब negative 7 अगर numerator है तो उसका 21 बनाना है, right, तो 21 बनाने के लिए 7 कितने जा 21 आता है, 3 जा, अब वो negative 7 by 12 हमें दिया है, उसका हमें positive 21 बनाना है, तो negative number से multiply करना पड़ेगा, because negative negative will be positive, right, तो क्या करना पड़ेगा, negative 7 multiplied by negative 3 and by क्या बन जाएगा, 12 into negative 3, करना पड़ेगा, एक ध्यान में रखना, जिस number को numerator से multiply करते है, उसी से denominator को multiply करना पड़ेगा और जिस number से denominator को multiply करते है, कभी भी हमें fraction के numerator denominator को अलग-अलग number से multiplication नहीं करना पड़ता है, क्यों करना पड़ता होगा, तो क्यों उसके value क्या हो, change नहांग, value same रहें, सुनो देखो तो इसका क्या हो जाएगा सेवें थ्रीजा विल बी 21 एंड इस निगेटिव निगेटिव बन गया है पॉजिटिव 21 जो हमें उन्होंने बूला था और डिनामेटर कुछ भी आए उससे में कुछ लिना दिना नहीं होता we have to just convert that fraction with the given numerator see तो ट्वेल थ्रीजा क्या हो जाएगा 36 बट प्लस माइनस माइनस इसलिए हो जाएगा निगेटिव 36 अब अगला वाला कॉश्चन क्या दिया है क्या बनाना निमेटर निगेटिव 28 बनाना है तो 7 की कितने जा ट्वेंटिव हो जाए 4 जा बट उसको निगेटिव ही करना पड़ेगा तो जाकी एंसर जो है वो निगेटिव आएगा तो 12 फॉर्जा भी करना पड़ेगा क्या आएगा निगेटिव 7 इंटू 4 28 बट कुन सा निगेटिव 28 और बाए 12 फॉर्जा 48 बन गया है हमारा फ्रेक्शन राइट अब अगला क्या बनाना है उससे पॉजि चुए तो ने आता है तो । ऑ हुग सेवन को सेवन से करेंगे ना किसे करेंगे seven say अधिशन देखो भी निगेटिव 7 बाइट वैल तो क्या आएगा निगेटिव 7 इंटू निगेटिव सेवन तब जाके एंसर पॉजिव बनेगा अपॉन 12 इंटु निगेटिव 7 तो क्या अब last वाला क्या बोला नुमिरेटर बनाने के लिए 77 बनाना है कौनसा निगेटिव लाकारएगा पॉजिटीव की निगेटिव से because the positive and this negative will be negative write it snode 17 कब आएगा 700 कुछ कुछ से नंबर से मिल और करेंगे 11 से सो minus 7 by 12 हमारे पास था अब minus 7 into क्या करें हम positive 11 by 12 into positive 11 is equal to 11 7s will be 77 and minus plus will be minus और यहाँ पर 12 11s कितना 132 तो इस तरह से हमारा जो fraction है वो हमें मिल जाता है with given numerators understood yes चलिए अब question 7 जो कि हम next video में देखेंगे